हेलो दोस्तों, speedy Bihar current affair July edition आ गया है, जो अपडेटेड है जनवरी 2023 से जुलाई 2024 तक। आज के क्लास में हम मार्च और अप्रैल 2024 का प्रमुख वन लाइनर को कवर करेंगे। मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। मार्च महीने के प्रमुख वन लाइनर। तमिलनाडु में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 के 1500 मीटर दौड़ में bihar के गोपालगंज की किस बेटी ने स्वर्ण पदक जीता? दुर्गा सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। 8 मार्च 2024 को नई दिल्ली के भारत मंडप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रदान किए गए प्रथम राष्ट्र रचनाकार पुरस्कार 2024 से के तहत bihar के मधुबनी की गायिका मैथिली ठाकुर को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सांस्कृतिक राजदूत ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 6 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने bihar के किस जिले में विकसित भारत विकसित bihar विकसित भारत विकसित bihar समारोह में 12,800 करोड़ की परियोजनाओं का अनावरण किया है? पश्चिम चंपारण जिला में। 4 मार्च 2024 को bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा भारत और एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? 4 मार्च 2024 को bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा भारत और एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? पटना में। 22 मार्च 2024 को मनाए गए bihar दिवस का क्रम है एक सौ बारहवां। 20 मार्च 2024 को चुनाव आयोग ने bihar के गृह विभाग का अपर मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया है? प्रत्यय अमृत को।
12 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने bihar में दो नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों के साथ कई रेलवे परियोजनाओं का अनावरण किया। ये दो नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों संचालित की जाएगी पटना गोमती नगर और पटना न्यू जलपाईगुड़ी रूट पर। पटना गोमती नगर और पटना न्यू जलपाईगुड़ी रूट पर। 11 मार्च 2024 को आयोजित bihar सड़क सुरक्षा परिषद bihar सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक में एक जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में वर्ष 2022 की तुलना में वर्ष 2023 में सड़क दुर्घटनाओं में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? दो प्रतिशत की। 12 से 16 मार्च 2024 तक पाटलिपुत्र खेल परिषद पटना में खिलाड़ियों के लिए प्रतिभा खोज कार्यक्रम प्रतिभा खोज कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसका नाम है कृति कार्यक्रम कृति कार्यक्रम। 14 मार्च 2024 को bihar के भागलपुर में आयोजित कवि सम्मेलन में हिंदी साहित्य शिरोमणि अवार्ड किसे सम्मानित किया गया? 14 मार्च 2024 को bihar के भागलपुर में आयोजित कवि सम्मेलन में हिंदी साहित्य शिरोमणि अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? राम आसारे गोयल। 13 मार्च 2024 को bihar के किस जिले में एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत से बने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजिकल पार्क का उद्घाटन किया गया? bihar के भागलपुर जिले में। बावन बूटी कला को अंतर्राष्ट्रीय स्तर बावन बूटी कला को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने वाले नालंदा के बसवन बीघा निवासी, जिनका 13 मार्च 2024 को इकहत्तर वर्ष इकहत्तर वर्ष की उम्र में हृदय रोग से निधन हो गया, वह कौन है? पद्मश्री कपिल देव प्रसाद हैं। भारत में बाल विवाह पर किए गए लेसेंट अध्ययन में देश भर में बाल विवाह के मामलों में bihar का कितना योगदान है? सोलह दशमलव सात प्रतिशत योगदान है। राष्ट्रीय व्याघ्र संरक्षण प्राधिकरण एन सी ए ने bihar में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में कितनी आबादी में वृद्धि की घोषणा की? बाघों की। bihar के वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में किसकी आबादी में वृद्धि की घोषणा की? बाघों की आबादी। 31 मार्च 2024 को बिजली कंपनी एनटीपीसी ने अपने Barauni thermal power stay, station stage एक को अस्थायी रूप से बंद कर दिया। 31 मार्च 2024 से बिजली कंपनी एनटीपीसी ने अपने Barauni thermal power stage one को अस्थायी रूप से बंद कर दिया। इसकी विद्युत क्षमता है 220 मेगावाट। 220 मेगावाट। 30 मार्च 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने bihar के महान विभूति एवं पूर्व मुख्यमंत्री जननायक स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया। कर्पूरी ठाकुर की पहली बार bihar के मुख्यमंत्री कब बने थे? वर्ष 1970 में। 25 मार्च 2024 को bihar के किस जिले में स्थित बाबा गरीबनाथ धाम के फूलों की होली खेली गई? मुजफ्फरपुर जिले में। 22 मार्च 2024 को भारत माला प्रोजेक्ट के तहत bihar में कोसी नदी पर बन रहे देश के सबसे बड़े पुल का गार्डर गिर गया। यह पुल जोड़ेगा सुपौल और मधुबनी को। 31 मार्च 2024 को मिथिला स्वर्णिम समिट 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? मधुबनी के झंझारपुर में। 10 मार्च 2024 को राज्य सरकार ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 2 मार्च से शुरू किए गए छह दिवसीय विशेष अभियान के दौरान कितने आयुष्मान भारत कार्ड जारी किए हैं? एक करोड़ से अधिक।
19 मार्च 2024 को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने वित्त वर्ष 2024-25 में बिहार के लिए कितने ऋण क्षमता का अनुमान लगाया है? 19 मार्च 2024 को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने वर्ष 2024-25 में बिहार के लिए कितने ऋण क्षमता का अनुमान लगाया है? दो लाख तैतालीस हजार तिरानवे करोड़ की। 15 से 17 मार्च 2024 तक तीसवां राष्ट्रीय राज्य निर्वाचन आयुक्त सम्मेलन का आयोजन बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर की अध्यक्षता में कहाँ किया गया? महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र बोध गया में। 16 मार्च 2024 को बिहार लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? 16 मार्च 2024 को बिहार लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? परमार रवि मनुभाई को। अप्रैल माह के प्रमुख वन लाइनर। बिहार के किस जिले में अवस्थित Indian Institute of Information Technology में विश्व की सबसे छोटा सेमीकंडक्टर चिप का निर्माण किया जा रहा है? भागलपुर जिले में। हाल ही में जारी की गई climate resilient and low carbon development pathway report के अनुसार वर्ष 2070 तक बिहार का ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में वृद्धि अनुमानित है 5.2 गुना। हाल ही में स्विट्जरलैंड स्थित संगठन आईक्यू एयर द्वारा जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र है बिहार का बेगूसराय जिला। 4 अप्रैल 2024 को बिहार के बेगूसराय में चल रहे बावनवें national senior men's handball championship में दिल्ली की टीम को हराकर नेशनल चैंपियन बनी है बिहार की टीम।
4 अप्रैल 2024 को bihar संग्रहालय और कला संस्कृति एवं युवा विभाग के पुरातत्व निर्देशालय की ओर से दक्षिण एशियाई पुरातत्व समिति सोसा के आठवें अंतर्राष्ट्रीय महासम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? पटना में। bihar का पहला रिवर फ्रंट स्टेशन का शिलान्यास कहाँ किया गया है? bihar का पहला रिवर फ्रंट स्टेशन का शिलान्यास कहाँ किया गया है? भोजपुर जिले में। 21 अप्रैल 2024 को bihar के नालंदा में दो दिवसीय कुंडलपुर में महोत्सव। bihar के नालंदा में दो दिवसीय कुंडलपुर महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने। 21 अप्रैल 2024 को bihar में स्वचालित मौसम स्टेशन की शुरुआत की गई दरभंगा के ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय परिसर में। 19 अप्रैल 2024 को bihar की चार सीटों गया, जमुई, नवादा और औरंगाबाद पर लोकसभा के लिए पहले चरण का मतदान संपन्न हुआ। पहले चरण में bihar में मतदान का प्रतिशत कितना रहा? 48.23 प्रतिशत। bihar विधानसभा के अध्यक्ष कौन बने हैं? नंद किशोर यादव। नंद किशोर यादव bihar के विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं। बिहार bihar विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? नरेंद्र नारायण यादव। नरेंद्र नारायण यादव bihar विधानसभा के उपाध्यक्ष बने हैं। bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष कौन बने हैं? तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष बने हैं। 4 अप्रैल 2024 को गेल इंडिया लिमिटेड ने अपने किस परियोजना के लिए प्रतिष्ठित पंद्रहवां CIDC पुरस्कार जीता है?
4 अप्रैल 2024 को गेल इंडिया लिमिटेड अपनी किस परियोजना के लिए प्रतिष्ठित पंद्रहवां सीआईडीसी विश्व विश्वकर्मा पुरस्कार जीता है? बरौनी गुवाहाटी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन परियोजना बीजीपीएल। तीन अप्रैल 2024 को पाटलिपुत्र खेल परिसर के इंडोर हॉल में संपन्न तैंतीसवीं राष्ट्रीय सब जूनियर बालिका कबड्डी चैंपियनशिप के फाइनल में किसने राजस्थान को हराकर खिताब जीता? हरियाणा। 2 अप्रैल 2024 को सतलुज जल विद्युत नगर निगम लिमिटेड ने अपने सुरंग परियोजनाओं में उन्नत भूवैज्ञानिक मॉडल का उपयोग करने के लिए किस संस्थान के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, पटना। 12 अप्रैल 2024 को bihar की सिक्की कला वर्कशॉप सह प्रदर्शनी का आयोजन किया गया पटना के bihar म्यूजियम में। पटना के bihar म्यूजियम में। 27 अप्रैल 2024 को चीन के शंघाई में आयोजित तीरंदाज वर्ल्ड कप स्टेज एक में भारत को स्वर्ण और रजत पद दिलाने वाले bihar के प्रियांश किस जिले के रहने वाले हैं? bihar के प्रियांश बेगूसराय जिले के रहने वाले हैं। 9 अप्रैल 2024 को bihar के पाटलिपुत्र खेल परिसर कंकड़बाग में संपन्न हुई 67 national school game athletics championship 2024 में कौन ओवरऑल चैंपियन रहा? महाराष्ट्र। 7 अप्रैल 2024 को आयोजित आईआईएम बोधगया के छठे दीक्षांत समारोह में मुख्य अतिथि कौन थे? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ मुख्यमंत्री मुख्य अतिथि थे। 4 अप्रैल 2024 को bihar के किस व्यक्ति को विश्व आर्थिक मंच द्वारा young global leader of the world 2024 चुना गया? bihar के किस व्यक्ति को विश्व आर्थिक मंच द्वारा young global leaders of the world 2024 चुना गया है? शरद शरद सागर को।
एक अप्रैल 2024 से bihar सरकार ने अवसंरचना परियोजनाओं के भौतिक एवं वित्तीय प्रगति की प्रभावी निगरानी के लिए कितने विभागों में कार्यलेखा प्रबंधन सूचना प्रणाली W A M I S लागू किया है? नौ विभागों में। ट्रैफिक ऑडिट कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? ट्रैफिक ऑडिट कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? bihar राज्य। 13 अप्रैल 2024 को bihar के किस विश्वविद्यालय ने राज्य के विभिन्न हिस्सों में जलवायु प्रस्थान क्लाइमेट रेसिलेंट कृषि के कार्यान्वयन पर एक महत्वाकांक्षी परियोजना शुरू की है? राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय। राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली क्लास में। जय हिंद, थैंक यू.